यस, हेलो एवरीवन, कैसे बेटा सब लोग? चलो सब लोग बढ़िया होंगे और सब लोग बढ़िया प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ऐसे कंसिडर करते हैं। और इस उम्मीद के साथ में बेटा आज का जो सेशन है हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं ना। तो लास्ट लेक्चर में क्या किया था बेटा हमने, Circle इस चैप्टर से हमने equation of circle है ना, diametric form, equation of circle, जर सेंटर आणि रेडियस दिलेलं असेल तर equation of circle कसं फाइंड आउट करायचं हे सर्व बघितलेलं आहे ना। तर मग आजच्या सेशनमध्ये आपण काय कवर करणार आहोत बेटा, तो स्टार्टिंग विथ आज की सेशन में बेटा हम लोग कवर करेंगे कि जनरल equation of circle क्या होता है सर, उसके बाद में equation of tangent, ये one of the important part है बेटा, एंट्रेंस और बोर्ड दोनों के हिसाब से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि finding the equation of tangent to the curve, circle को जैसे हम लोग equation of tangent find कर सकते, सेम वे में बेटा हम लोग आगे चैप्टर्स पढ़ने वाले हैं कोनिक सेक्शन में, पैराबोला, एलिप्स और हाइपरबोला, तो वहाँ पे भी finding the equation of tangent का जो वे होता है वो सेम होता है ना। तो यहाँ पे आप लोगों को बहुत ज़्यादा ध्यान देकर पढ़ना है कि equation of tangent हम लोग आज की सेशन में पढ़ेंगे, कैसे फाइंड करना है इसको देख कर रखो अच्छे से, ठीक है। यस, आगे बढ़ते बेटा, आगे बढ़ते हो कंडीशन ऑफ टेंजेंसीज वगैरह ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की सेशन को। स्टार्टिंग विद बेटा हमने लास्ट लेक्चर में जो देखा था है ना, उसको रिवाइज कर देता हूँ कि लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था सर, कि सेंटर अगर रहेगा एच कॉमा, सेंटर अगर रहेगा एच कॉमा के और रेडियस अगर आर रहेगा तो x minus of h whole square plus y minus of k whole square is equal to r square. इसको हम लोग बोलते हैं equation of circle है ना, सेंटर होता है उसका एच कॉमा के और रेडियस होता है इसका ऊपर। एक पढ़ा था हमने डायमेट्रिक फॉर्म, वो क्या होता था, अगर एंड पॉइंट्स ऑफ डायमीटर हम तो x minus x one into x minus of x two plus y minus of y one into y minus of y two equals to zero आता था। उसको हम लोग बोलते हैं बेटा diametric form of the circle. आगे बढ़ेंगे है ना, फिर आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। चलो तो स्टार्टिंग विथ बेटा जनरल equation of circle म्हणजे काय असणार आहे ते बघूया। तो हमको पता है कि अगर Circle का जो सेंटर है बेटा एच कॉमा के पर अगर आर होगा तो equation of circle क्या होता है, ये देखो x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square होता है ना। तो उसको अगर मैं सॉल्व करूँ है ना, तो उसको अगर मैं सॉल्व करूँ तो क्या आएगा बेटा, x square minus two h x plus h square. इसको अगर ओपन करोगे तो a minus b whole square का फॉर्मूला लगेगा ना, तो फर्स्ट टर्म स्क्वायर मतलब y square minus two y k plus k square is equal to right में आ जाएगा आपका आर स्क्वायर है ना। राइट में आपको लिखना है बेटा आर लिखना है, ठीक है। याला जर मी लेफ्ट साईडला घेऊन आलो तर x square plus y square ये minus two h x minus two k y और इसमें से h square plus k square minus r square, इसको हमने क्या कर दिया बेटा, कलेक्ट कर दिया। अब देखो इसमें हम लोग कुछ चीज़ों को अज्यूम करके जनरल equation ऑफ वहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं, अपने को डायरेक्टली याद ही रखना रहता है। तो अभी का क्या करता है देखो, माइनस टू एच को इसने टू जी से रिप्रेजेंट कर दिया, माइनस टू एच को क्या किया बेटा इसने टू जी से कर दिया, माइनस टू के को इसने अज्यूम कर लिया अभी का कि क्या है टू एफ है।
ताकि इजी फॉर्मेट में हम लोग equation of circle याद रख पाए, है ना। यही जनरल equation of circle है एक्चुअल में, ठीक है। अब इसमें इसको इजी फॉर्मेट के लिए क्या कर रहे हैं, देखो माइनस टू एच को इसने टू जी बोल दिया, माइनस टू के को इसने टू एफ दिया, और ये जो इतना पूरा का पूरा टर्म है ना बेटा, इतना पूरा का पूरा term h square plus k square minus r square, इसको उसने सी से रिप्रेजेंट किया। ये जो equation है ये कैसे रिड्यूस हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस ये जो equation है बेटा ये कैसे रिड्यूस हो जाएगा, देखो इस ये equation रिड्यूस हो जाएगा x square plus y square, इसके जगह पे हम लोग टू जी लिखेंगे तो आ जाएगा प्लस टू जी एक्स, इसके जगह पे हम लोग लिखेंगे टू तो आ जाएगा टू एफ वाई, और इस पूरे टर्म की जगह पे हमने लिख दिया बेटा सी, तो x plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. ऐसे फॉर्मेट का एक equation हम लोग अज्यूम कर पाते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं बेटा जनरल equation of circle. यालाच तुम्ही म्हणणार आहे general equation of circle, x square plus y square plus two g x plus two f y plus two zero, है ना। तो सेंटर क्या होगा फिर सर, सेंटर यहाँ पे होता था एच और यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो एच का वैल्यू माइनस जी के बराबर है, के का माइनस एफ के बराबर है, तो सेंटर एच कॉमा के आपका बेटा minus g comma minus f. तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली याद रखेंगे x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. अगर CIRCLE है तो उसका सेंटर कहाँ पे रहेगा बेटा, minus g comma minus f. और रेडियस क्या होगा, देखो इस एक्सप्रेशन को अगर आपने साइमल्टेनियसली रीअरेंज कर दिया बेटा, साइमल्टेनियसली बोल रहा हूँ, इसको अगर रीअरेंज कर दिया तो हमको यहाँ से आर का वैल्यू मिल जाएगा बेटा आपका root of h square plus k square minus of c. H के जगह पे जी को, एफ के जगह पे के को लिखा, तो रेडियस का फॉर्मूला भी हम लोग डायरेक्टली याद रखेंगे, वो होगा बेटा root of g square f square minus of c, है ना। तो ये दोनों चीजें आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। सेंटर होगा आपका माइनस जी एफ, रेडियस होगा बेटा आपका g square plus f square minus of c, है ना। अब अगर एक general equation x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero circle represent कर रहा है बेटा, तो ये जो वैल्यू है ना g square plus f square minus of c, ठीक है, it represent circle if it represent circle, it represent circle if condition तुमको वहां पे याद रखना है कि ये g square plus f square minus of c हमेशा जीरो होना चाहिए। सर अगर ये जीरो से बराबर आ गया तो वो पॉइंट करेगा, जर तो लेस देन जीरो आ रहा तो, तो इमेजिनरी CIRCLE किंवा not a represent करणार आहे असं बोलायचं, ठीक है। तो g square plus f square minus of c अगर हो गया बेटा g square plus f square minus of c अगर जीरो हो गया तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा?
पॉइंट रिप्रेजेंट करेगा, है ना। तो ये दो कंडीशन तुम लोगों को वहाँ पे ध्यान में रखना है। तो ये जनरल सेकंड डिग्री equation बेटा x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero, उसका सेंटर रहेगा बेटा minus g comma minus of f, radius रहेगा उसका root of g plus f square minus of c, है ना। तो आगे बढ़ते बेटा कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखो उस equation को कैसे कंपेयर वगैरह करेंगे देखते हैं। आता देत असताना तुम्हाला या सर्कलचं equation इथं दिलेलं आहे, क्वेश्चन असताना तुम्हाला सर्कलचं equation दिलंय। फिर इस Circle का तुमको क्या बताना है बेटा, सेंटर रेडियस बताना है। तो इसको किससे कंपेयर करेंगे हम लोग, देखो कंपेयर कर देंगे बेटा हम लोग, इसको कंपेयर कर देंगे, compare with x square plus y square plus two g x plus two f y c is equal to zero. इसको कंपेयर करोगे x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero के साथ में। तो यहाँ से टू जी का वैल्यू कितना हो गया बेटा अपना, टू जी का value minus of two, two F का वैल्यू हो गया बेटा आपका फोर, सी का वैल्यू हो गया हमारा माइनस ऑफ फोर, वैल्यू आ जाएगा यहाँ से अपना माइनस ऑफ वन, एफ का वैल्यू हो जाएगा आपका टू, सी का वैल्यू अपना माइनस ऑफ फोर, सी का वैल्यू हो गया अपना माइनस ऑफ। तो I hope कि ये पॉइंट जो है ये सारे पॉइंट्स तुमको क्लियर, कंपेयर करके आप लोग क्या करोगे बेटा, जी एफ और सी वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट करोगे, ठीक है। तो हमने कंपेयर किया, जी एफ सी का मिल गया। पिछले स्लाइड में हमने पढ़ा बेटा सेंटर क्या है, सेंटर की कोऑर्डिनेट हम लोग क्या क्या रहेगा, सेंटर रहेगा बेटा हमारा माइनस जी कॉमा माइनस, तो यहाँ पे सेंटर हो जाएगा हमारा माइनस ऑफ माइनस वन तो प्लस वन हो जाएगा, और वाई कोऑर्डिनेट इसका माइनस ऑफ टू। तो सिंपल सेंटर डायरेक्टली हम लोग लिख सकते हैं। रेडियस यानी क्या रहेगा सर, देखो रेडियस का भी फॉर्मूला हमने देखा है पीछे, काय आहे बघा, रेडियस फॉर्मूला काय असणार आहे, root of g square plus f square minus of c. बस ये फॉर्मूला रखना है बेटा रेडियस का। तो ये हो गया root of g square plus f square minus of c, ये हो गया बेटा इसका फॉर्मूला। तो आर हो जाएगा बेटा हमारा root of g square plus f square minus of c करोगे तो ये आएगा one square plus minus of two square, और सी का वैल्यू माइनस ऑफ फोर पे रख दो। याला सॉल्व करा म्हणजे काय येणार आहे बघा, आर यानी हो जाएगा बेटा आपका रूट ऑफ, बेटा आपका root of one plus four plus four है ना, one plus four plus four मतलब नाइन हो गया बेटा, और नाइन का स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा थ्री। तो ये सेंटर सॉरी रेडियस, ये हो जाएगा आपका सेंटर के कोऑर्डिनेट्स, और ये हो गया बेटा आपका रेडियस का वैल्यू जो कि आपको पूछा गया था क्वेश्चन के अंदर, है ना। तो काफी क्वेश्चन ऐसे पू-, रहने वाले हैं, बोर्ड्स के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चंस अपन पढ़ रहे हैं अभी रिसेंट में। इसके बाद में एमसीक्यूज भी हम लोग इस टॉपिक पे बेस्ड बेटा सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सेंटर होगा बेटा आपका one comma minus of two, radius आपका थ्री। आगे बढ़ते हैं बेटा, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
नेक्स्ट काय दिलेलं आहे, show that the equation three x square plus three y square represent, हा Circle रिप्रेजेंट करतो हे तुम्हाला शो करायचं आहे, ठीक है। तो पहले इसको लेकर आओगे बेटा, पहले जनरल equation के फॉर्मेट में लेकर आओ। जनरल equation काय असतो बघा, जनरल equation of circle होता है प्लस वाई स्क्वायर प्लस, ये यहाँ पे भी लिखा है two g x plus two f y plus c. तो एक्स और वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट प्लस वन बनाना है पहले, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन में, देखो सर अगर देखे बेटा तो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट थ्री था, तो पहले क्या कर देते हैं, डिवाइड बाय थ्री इस equation को डिवाइड बाय थ्री कर देते हैं बेटा। डिवाइड बाय मैं करूँ तो ये equation कैसे बन जाएगा, x square plus y square plus plus eighteen y minus of eleven is equal to zero. अगर थ्री से डिवाइड किया तो ये equation ऐसे बन गया, plus y square plus twelve x plus eighteen y plus, uh, sorry minus eleven is equal to zero. अगर मैं कंपेयर करूँ बेटा general second degree equation, sorry general equation से, तो टू जी का वैल्यू हो गया ट्वेल्व, एक्स का जो पॉइंट है उसको टू जी बोलते हैं, टू वाई टू एफ का वैल्यू हो गया बेटा एटीन, का वैल्यू हो गया आपका माइनस ऑफ इलेवन, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था हमने। किससे कंपेयर किया था इसको, x g x plus two f y plus c से, तो एक्स का कोएफिशिएंट यानी टू जी, वाई का कोएफिशिएंट यानी टू एफ और कांस्टेंट सी से रिप्रेजेंट किया बेटा। तो यहाँ पे जी एफ और सी का वैल्यू आपको मिल जाएगा। जी का वैल्यू हो गया बेटा यहाँ पे आपका, अ, सिक्स, एफ का वैल्यू हो जाएगा आपका नाइन और सी का वैल्यू हो गया बेटा मेरा माइनस ऑफ इलेवन, सी का वैल्यू मेरा minus of eleven. G F और सी का वैल्यू हमको मिल गया। अब ये Circle रिप्रेजेंट कर रहा है या नहीं, ये कंडीशन मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले, g square plus f square minus of c, अगर ग्रेटर है तो Circle रिप्रेजेंट करेगा, इक्वल्स टू जीरो आ गया तो पॉइंट रिप्रेजेंट करेगा, लेस देन जीरो आ गया तो बेटा not a circle, imaginary circle ऐसे बोल सकते हो तुम लोग उसको। तो यहाँ पे आता है g square plus f square minus of c का वैल्यू निकाल लो, square plus f square minus of c का वैल्यू निकालते हैं। तो जी स्क्वायर का वैल्यू यानी हो जाएगा बेटा अपना सी स्क्वायर, ये हो गया हमारा नाइन का स्क्वायर माइनस ऑफ यहाँ पे लिख दिया हमने माइनस इलेवन का स्क्वायर इज थर्टी सिक्स, नाइन का square is eighty one, minus minus ये हो गया बेटा हमारा प्लस इलेवन। याला जर मी सॉल्व केलं की हा होणार आहे six plus seven plus one, हा होणार आहे eight, three plus four two, one twenty eight. देख लो वैल्यू कितना आ रहा है, इससे कोई कंसर्न नहीं है अपने को, ठीक है। अं, आठ आणि आठ आणि तीन, अकरा आणि एक बारा, बरोबरच लिहिलंय, ठीक है। ओके, ट्वेंटी एट आ जाएगा बेटा। तो g square plus f square minus of c, g square plus f square minus of c greater than zero आ रहा है, therefore it represent a circle.
It represent a circle, यही शो ये बोला था बेटा, ठीक है। अगर ये वैल्यू जीरो के बराबर आता तो इट रिप्रेजेंट अ पॉइंट, ठीक है, इट रिप्रेजेंट अ पॉइंट लिखते। तो जनरल equation अगर आप दिया हुआ है बेटा तो हमेशा एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का आपको पहले वन बनाना है, उसके बाद में क्या करना आपको कंपेयर करके जी एफ और सी का वैल्यू निकालना है। सेंटर से minus g comma minus f centre होता, रेडियस अगर पूछता तो रेडियस का फॉर्मूला बेटा root of plus f square minus of c, वही यूज करते हैं ना। So I hope and believe कि हा वाला पार्ट सुद्धा क्लियर असणार है। आगे बढ़ते एक्सरसाइज में इस टाइप का भी और एक क्वेश्चन दिया हुआ है बेटा कि equation ऑफ सर्कल हमको फाइंड आउट करना है और तीन पॉइंट हमको Circle के ऊपर के दिए हुए हैं। काय केलेलं आहे तुम्हाला तीन पॉइंट दिलेले वरचे आणि तुम्हाला equation of circle तो विचारतोय, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करेंगे सर इस टाइप के क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो हमको पता है बेटा अगर Circle है तो उसका जनरल equation ऑलरेडी हमको पता है क्या होता है, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c. तो Circle का equation हम लोग यहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं, let x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. Be equation of a circle, be equation of a circle assume कर लिया बेटा हमने कि एक equation of circle हमारे पास में है। अब Circle जो है बेटा वो इन तीन पॉइंट से पास कर रहे हैं, तो ये तीनों पॉइंट Circle की equation को सेटिस्फाई करेंगे। उसका यूज कर कर क्या करेंगे वो देखते हैं। देखो Circle का equation हमको पूछा तो Circle की equation में वेरिएबल प्रेजेंट रहते हैं बेटा एक्स और वाई। देख लो यहाँ पे पीछे जैसे ये Circle equation था तो वेरिएबल एक्स और वाई प्रेजेंट थे, इसके अलावा बाकी सब कांस्टेंट थे। तो यहाँ पे देखिए बेटा तो वेरिएबल एक्स वाई तो फाइनल equation के प्रेजेंट आने ही वाले, बट जी एफ और सी ये कांस्टेंट की वैल्यू हमको यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। एफ और सी ये तीन कांस्टेंट है, इन तीन कांस्टेंट की वैल्यू हमको वहाँ पे फाइंड करनी पड़ेगी। तो तीन कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड करने के लिए बेटा अपने को क्वेश्चन में तीन कोणत्या तीन कंडिशन दिलेल्या आहे बघा, तीन पॉइंट दिलेले आपल्याला त्या कर्ववरचे, मग ते तिन्ही इक्वेशन्सला काय करणार आहे बेटा, सॅटिस्फाय करणार आहे। सो पहले लिख देते हैं बेटा फाइव कॉमा सेवन है ना, पॉइंट फाइव कॉमा सेवन, तो इसको पी बोल देता हूँ, P five comma seven lies on circle. अगर ये Circle पे लाई कर रहा है बेटा तो उसका सेटिस्फाई करेगा, लाइज ऑन Circle, ठीक है। तो x की जगह पे फाइव रखोगे तो ये हो गया फाइव स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव, y की जगह पे सेवन को रखा तो ये सेवन स्क्वायर यानी फोर्टी नाइन, x के जगह पे टू को रखोगे तो टू इंटू फाइव तो ये आ जाएगा बेटा, तो ये टेन जी, y की जगह पे सेवन को रखा तो टू इंटू सेवन तो ये आ गया बेटा आपका फोर्टीन और ये हो गया plus c is equal to zero, ये हो गया हमारा फर्स्ट equation.
है ना। फर्स्ट पॉइंट को इस Circle की equation में रख दिया, जी एफ और सी का आपको फर्स्ट equation मिलेगा बेटा। याला रीअरेंज करून घेऊ तो plus fourteen F plus C is equal to right में चल जाएगा बेटा ये ट्वेंटी फाइव फोर्टी नाइन. राईटला जर ट्रान्सफर केलं ट्वेंटी फाईव्ह प्लस फोर्टी नाईन किती होत आहे पहिले बघून घ्या. ये हो जाएगा बेटा अपना फिफ्टी फोर और ये सेवेंटी फोर हो जाएगा, है ना। सेवेंटी फोर लेफ्ट साइड में जाएगा तो माइनस सेवेंटी फोर आ जाएगा. तो ये हो गया हमारा फर्स्ट एक्सप्रेशन या फर्स्ट equation. ऐसे क्या करोगे बेटा, सेकंड पॉइंट भी Circle के ऊपर लाई कर रहे हैं, तो एक्स के जगह पे सेकंड पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट रखोगे, वाई की जगह पे सेकंड पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट रखोगे. सो करते हैं स्टार्ट. सो पॉइंट पी का six comma six, point P six comma six lies on, किसके ऊपर लाई कर रहा है बेटा, लाइज ऑन Circle. अब Circle में लाई कर रहा है तो उसका equation सेटिस्फाई करेगा फिर से. एक्स के जगह पे सिक्स रखा तो six square is thirty six, Y की जगह पे सिक्स रखा तो six square is thirty six, X के जगह पे सिक्स रखो तो ये हो जाएगा बेटा ट्वेल्व जी, वाई की जगह पे सिक्स रखोगे तो ये आ जाएगा twelve F plus C is equal to zero. याला रीअरेंज करा तो ये होने वाला है बेटा twelve G plus twelve F plus C is equal to minus of seventy two. ये हो गया अपना सेकंड एक्सप्रेशन. ऐसी आएगा बेटा तीसरा equation और एक पॉइंट दिया हुआ है ना तुमको, point two comma minus of two, तो ये इजी है बट ठीक है, तो two comma minus of two lies on circle, lies on circle, ये भी उसकी equation को सेटिस्फाई करेगा. एक्स के जगह पे रखोगे आप टू पे रखोगे बेटा आप माइनस ऑफ टू, तो ये equation of circle में एक्स की जगह पे अगर टू रखो तो टू स्क्वायर यानी फोर, माइनस ऑफ टू अगर रखो बेटा तो माइनस टू का स्क्वायर अगेन फोर ही आएगा. एक्स के जगह पे अगर टू रखा तो टू इंटू टू जी बन गया है. वाई की जगह पे माइनस टू रखा तो बेटा ये बनेगा आपका माइनस, अ, एफ है ना, माइनस ऑफ फोर एफ ये आपका बन गया. उसके बाद में बेटा आ जाएगा आपका P is equal to zero, ये आ जाएगा plus C is equal to zero. इसको हमने बोला बेटा equation थ्री, हमने बोला equation थ्री. तो ये तीन equation हमारे पास में आ गए, को हम लोग सॉल्व करेंगे बेटा और जी एफ और सी का वैल्यू हमको मिलेगा. यांना काय करायचंय तुम्हाला आता सॉल्व करायचं आहे आणि जी एफ आणि सी चा वैल्यू तुम्हाला फाइंड आउट करायचं है बेटा, ठीक है. तो हमने ऑलरेडी पढ़ा है बेटा, तीन अननोन है, तीन equation है. इसको सॉल्व करने के लिए क्रैमर्स रूल यूज, यूज होता है, क्रैमर्स रूल यूज होता है, ठीक है. तो इसका एक्सप्रेशन पहले थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं. ये हो जाएगा आपका four G minus four F plus C is equal to, ये लेफ्ट में अगर मैं सॉरी राइट में लेकर तो ये माइनस ऑफ एट, ये हो गया आपका माइनस ऑफ एट. अ, मग तुम्ही सायमल्टेनियसली सॉल्व करा किंवा क्रैमर्स रूल यूज करा, ठीक है. क्रैमर्स रूल तुमने पढ़ा है बेटा डिटर्मिनेंट के अंदर, यहाँ पे साइमल्टेनियसली सॉल्व करो या आप इसमें क्या करो, अ, क्रैमर्स रूल यूज करो, कोई दिक्कत पड़ने वाला नहीं है। कैसे सॉल्व करें देखो, चलो क्रैमर्स रूल कर लेते हैं। क्रैमर्स रूल में होती थी बेटा चार चीजें, delta, delta x, delta Z, ऐसी चीजें आती थी, तो वैसे ही सॉल्व कर सकते थे हम लोग इसको। तो किंवा त्याला सिम्प्लिफाईड करून टाकू। बघा प्लस सी प्लस सी असणार आहे, वन मायनस टू नी एक्सप्रेशन फाइंड करून टाकू, टू मायनस थ्री नी एक्सप्रेशन फाइंड करून टाकू, ठीक है। तो देखो सही सॉल्व कर लेते हैं। चलो क्रैमर्स रूल थोड़ा बड़ा जाता है। अगर मैं बेटा वन माइनस ऑफ टू करूँ तो क्या आएगा, देखो वन माइनस ऑफ टू अगर मैं करूँ तो क्या आएगा, ten g minus twelve g किया तो ये आपका minus of two g, fourteen F minus twelve F करोगे तो ये आ जाएगा आपका plus two F, one minus two, C C cancel out हो जाएगा बेटा, minus of seventy four minus of minus seventy two तो प्लस सेवेंटी टू हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका माइनस ऑफ टू। आता ॲडिशन सबट्रॅक्शनमध्ये कन्फ्युजन नको, वन माइनस टू खाली एक लिहून सबट्रॅक्शन करून टाक। तो ये हो गया अपना एक एक्सप्रेशन आ गया जी और एफ का टू से डिवाइड, तो minus g plus F is equal to हो गया बेटा आपका माइनस ऑफ वन, तो एफ का वैल्यू माइनस ऑफ वन, इसको बोल दिया हमने फोर्थ, इसको बोल दिया बेटा हमने एक्सप्रेशन फोर्थ। अब इसके बाद क्या करते हैं बेटा, टू माइनस थ्री कर लेते हैं, है ना। टू माइनस थ्री अगर मैं करूँ तो क्या आएगा वो देखो, टू माइनस थ्री जर मी केलं की to ji minus four जी, तो ये आ जाएगा अपना eight g, twelve F minus minus four तो प्लस हो जाएगा बेटा वो सिक्सटीन एफ हो जाएगा। Again C C cancel, minus seventy two minus minus plus eight हो जाएगा, तो minus seventy two plus eight तो ये आ गया सिक्सटी फोर, ये आ गया अपना माइनस सिक्सटी फोर। एट से डिवाइड कर दो बेटा तो ये हो गया g plus two F is equal to minus of eight, eight से डिवाइड कर दिया तो ये हो गया बेटा g plus two F is equal to minus of eight, तो ये हो जाएगा अभी फोर। एफ की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं बेटा, देखो एफ की जगह पे अपन लिख सकते हैं जी माइनस ऑफ वन, एफ की जगह पे अपन लिख सकते हैं g minus of one is equal to minus of eight. ये कहाँ से आ गया, फ्रॉम फोर, फोर से यूज किया है तुम्ही, एफ के जगह पे अपन ने लिखा जी माइनस वन। तो इजी क्वेश्चन है, कोई ऐसे सोचने वाली बात नहीं है। G B minus of two is equal to minus of eight बेटा, जी प्लस टू जी तो थ्री जी हो गया, ये माइनस टू को राइट में ट्रांसफर करोगे तो माइनस सिक्स बचेगा, या थ्री ला डिवाइड करा म्हणजे जी का वैल्यू माइनस ऑफ टू, जी का वैल्यू आ गया बेटा अपना माइनस ऑफ टू। वैल्यू तुमको मिल गया है बेटा, फोर में रख दो तो फ्रॉम फोर, फ्रॉम एफ का वैल्यू अपने को मिल जाएगा यहाँ पे, एफ का वैल्यू हो जाएगा माइनस टू माइनस वन, तो एफ का वैल्यू आ गया अपना माइनस ऑफ थ्री। जी और एफ कोई भी एक्सप्रेशन में रख दो, वन टू या थ्री में कोई में भी एक में रख दो तो आपको सी का वैल्यू भी वहां पे मिल जाएगा बेटा, ठीक है। तो उसको रख दें फ्रॉम वन, है ना, इधर फ्रॉम वन वन मध्ये बघा काय दिलेलं आहे तुम्हाला, ten जी प्लस फोर्टीन है प्लस सी, कोई भी एक में रखो, देखो इजी लिखते हैं, है ना, थ्री इजी है बेटा, थ्री में पुट करता हूँ तो थ्री था, four जी plus four F plus C is equal to third एक देखो four जी plus, uh, four, sorry, four जी minus four F plus C is equal to minus of eight, four जी minus of four F plus C is equal to minus of eight. जी का वैल्यू रख दो बेटा, जी का वैल्यू कितना है देखो पीछे हमने फाइंड किया है, जी का वैल्यू माइनस टू, एफ का value minus of three plus C is equal to minus of eight, तो ये हो गया minus eight plus twelve plus C is equal to minus of eight, C का वैल्यू आएगा माइनस ऑफ ट्वेल्व। जी एफ और सी का वैल्यू मिल गया बेटा, तो equation of circle लिख सकते हैं। देयरफॉर equation of circle क्या हो जाएगा देखो, circle x square plus y square plus two जी x plus two F Y plus C is equal to zero, x square plus y square plus two जी x plus two F Y plus C is equal to zero. Value ठेवा जी एफ आणि सी च्या, तो ये हो जाएगा बेटा अपना x square plus y square plus x square plus y square plus जी का वैल्यू माइनस टू है, तो ये हो जाएगा हमारा जी का वैल्यू अगर माइनस टू है तो इसको अपन लिखेंगे बेटा यहाँ पे रख दो जी का वैल्यू माइनस टू, तो ये हो जाएगा माइनस फोर एक्स। एफ का वैल्यू कितना है देखो, एफ का वैल्यू माइनस थ्री है, तो ये हो जाएगा minus six y, value minus twelve, ये जीरो। ये हो गया बेटा अपना फाइनल equation of circle, इसको बोलेंगे हम लोग फाइनल equation ऑफ circle, ठीक है। तो इसके अंदर कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम तुमको नहीं होना चाहिए, इजीली ये तुमको समझ जाना चाहिए बेटा। आगे बढ़ते हैं, आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अच्छा थ्योरी है नेक्स्ट बघा, तो जनरेशन ऑफ circle क्लियर रखो बेटा, x square plus y square plus two जी plus two F Y plus C is equal to zero. Radius असणार आहे minus, sorry, root of जी plus F square minus C, centre रहेगा minus जी कॉमा माइनस एफ। इसमें बेटा एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू और एक पॉइंट याद रखो, एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो एक्स इंटरसेप्ट और Y intercept of the circle की डायरेक्ट फॉर्मूला मैं यहाँ पे लिख कर रखता हूँ। एक्स इंटरसेप्ट का फॉर्मूला बेटा देखो यहाँ पे नोटबुक में लिख लेना तुम लोग, एक्स इंटरसेप्ट का डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखो, two root of जी स्क्वायर माइनस ऑफ सी। अगर वैसे ही बोला बेटा वाई इंटरसेप्ट, तो वाई इंटरसेप्ट का भी फॉर्मूला होता है, वाई इंटरसेप्ट ऑफ circle का formula directly two root F square minus of C, two root of F square minus of C. तो एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट दोनों का भी डायरेक्ट फॉर्मूला आपको बेटा याद रखना है, ठीक है। तो x intercept of circle, Y intercept of circle दोनों याद रखोगे। बढ़ते बेटा नेक्स्ट देखो, है ना, ये कंप्लीट कर लिया अपन ने बेटा। Parametric equation of circle, parametric equation म्हणजे काय असणार आहे बघा, अगर ये पॉइंट है बेटा point P x comma y circle के ऊपर का, उसको मैंने ओरिजिन से ज्वाइन किया, ठीक है। तो थीटा मतलब क्या है देखो, angle made by the line OP with positive direction of the x axis. तो थीटा मतलब angle made by with positive direction of the x axis. यहाँ पे देख सकते हो OP makes an angle of theta with positive of the x axis. अब देखो बेटा, जैसे जैसे मैं एंगल थीटा चेंज करूंगा, जैसे जैसे मैं एंगल थीटा चेंज करूंगा, पॉइंट पी का पोजीशन चेंज होता जाएगा। जैसे जैसे तुम लोग क्या करोगे, एंगल थीटा का वैल्यू चेंज करोगे, पॉइंट पी का पोजीशन जो है बेटा आपका वो चेंज होता जाएगा। तो पॉइंट पी का पोजीशन अपना चेंज होता जाएगा। तो थीटा को चेंज करने पे पॉइंट पी का पोजीशन चेंज हो रहा है, इसका मतलब पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है। तो theta is input to change x and y, theta to change x and y, इसीलिए थीटा को पैरामीटर बोला जाता है बेटा। थीटा को क्या बोला जाता है? पैरामीटर बोला जाता है। और थीटा के फॉर्म जो equation आएगा उसको बोलेंगे हम लोग parametric equation. तो सिंपल ज्योमेट्री का यूज करके अपन parametric equation निकाल सकते हैं। अगर तुम लोग रिकॉल कर पा रहे हो बेटा तो कॉम्प्लेक्स नंबर के वक्त भी अपन ने पढ़ा था थोड़ा बहुत parametric equation, है ना, ट्रिग्नोमेट्री के वक्त भी अपन ने पढ़ा होगा, तो ये देख कर रखो। तो यहाँ देखोगे बेटा, अगर ट्रायंगल ओपीएम में मैं आ गया तो कॉस थीटा यानी हो जाएगा तुम्हारा एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस ओपी, तो ये हो जाएगा बेटा अपना एक्स बाय are. तो ये इधर ट्रांसफर किया तो x is equal to r cos of theta is equal to क्या हो गया बेटा आपका आर कॉस ऑफ थीटा हो गया। सेम वे में अगर बात करें बेटा तो साइन थीटा अगर लगाओ तो opposite PM upon hypotenuse OP हो जाएगा, sine theta is PM upon OP, ये हो जाएगा वाई बाय आर, आर को कर दो, सो वाई इज इक्वल टू हो गया बेटा हमारा आर साइन ऑफ थीटा। तो x is equal to r cos theta, y is equal to r theta, इसी को बोला जाता है बेटा parametric equations of circle. So हम लोग इसको डायरेक्टली याद रखेंगे कि circle x square plus y square is equal to r square, तो x is equal to r cos theta, y is equal to r sine theta, ये पैरा equation ऑफ circle होंगे बेटा, ठीक है। और ऐसी ही अगर हम लोग बात करें बेटा जनरल, नेक्स्ट यहाँ पे जनरल CIRCLE के लिए भी यहाँ पे लिख कर रख देते हैं। तो फॉर CIRCLE, अगर CIRCLE रहता है x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square, मतलब सेंटर कहाँ पे रहेगा, एच कॉमा के पर रहेगा, और रेडियस कहाँ पे रहेगा इसका, आर रहेगा, है ना, रेडियस क्या रहेगा इसका आर। तो फॉर CIRCLE parametric equation हो जाएंगे बेटा, फॉर CIRCLE parametric equation हो जाएंगे x is equal to h plus r cos of theta, इसके लिए आएगा बेटा x is equal to h plus r cos of theta, और y is equal to आ जाएगा आपका k plus r sine of theta, है ना। तो इसको भी हम लोग डायरेक्टली याद रखते हैं। Equation of circle, अगर CIRCLE जो है बेटा वो ऐसे फॉर्मेट में दिया तो parametric equation ऐसे लिखेंगे। अगर CIRCLE सर जनरल फॉर्मेट में दिया तो अगर Circle general format में दिया तो उसका पैरामेट्रिक equation क्या होगा वो भी लिख लेते हैं। तो फॉर Circle अगर general फॉर्मेट में दिया तुमको देते वक्त x square plus y square plus plus two f y plus c is equal to zero को बोलते हैं बेटा हम लोग जनरल equation of circle. अगर Circle का equation ये फॉर्मेट में दे रहा है तो पैरामेट्रिक equation of circle होंगे बेटा तुम्हारे x is equal to, देर पहले अपन ने रिलेशन देखा बेटा, h यानी क्या होता है माइनस जी होता है, h यानी क्या होता है आपका माइनस ऑफ जी होता है, तो minus of g plus r cos of theta, यही है बेटा, यही याद रखो। H के जगह माइनस जी लिखा, k की जगह पे माइनस एफ लिखोगे, y is equal to minus plus r sine of theta, y is equal to क्या हो जाएगा minus f plus r sine of. तो इसको इजीली हम लोग याद रखेंगे और सिंपल से क्वेश्चंस होने वाले हैं बेटा इस पे बेस। तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। देखो, write the parametric equations of the circle x square plus y square is equal to nine. तो ये जो Circle है ये सेंटर एट ओरिजिन फॉर्मेट वाला Circle है। X square plus y square is equal to we know for x square plus y square is equal to r square. क्या होता है parametric equation, x is equal to r cos theta and y is equal to क्या ना आर साइन ऑफ थीटा होता है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें बेटा आर स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा, यहाँ पे ये वैल्यू जो रहेगा ये आर स्क्वायर का वैल्यू होगा, देयर का वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा ना, आर स्क्वायर अगर नाइन है तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा, बस यहाँ पे लाकर रख दो। तो x is equal to three cos of theta and y is equal to three sine of theta, are parametric equation. ये आर कंप्लीट हो गया बेटा, बस इतना ही आंसर होगा आर parametric equation. So parametric equation अगर तुमको निकालने के लिए बोल रहे हैं तो इसके अंदर तुमको कोई भी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए बेटा, ठीक है। तो x is equal to r cos y is equal to r sine of theta. आगे बढ़ते हैं, देखो next, find the parametric equation of the circle represented by the. अब यहाँ पे एक general equation of the circle दिया हुआ है बेटा, जिसमें एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोई वन नहीं है। कितना एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट थ्री है। तो पहले क्या करेंगे हम लोग, थ्री से डिवाइड करेंगे सर, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट प्लस वन बनाएंगे, उसके बाद ही हमको बेटा जी और एफ का वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान में, तो इसको डिवाइड करते हैं बेटा पहले थ्री से। सो डिवाइड बाय थ्री मैं पहले कर लेता हूँ। डिवाइड बाय थ्री जर मी कर, करेल तर काय होणार आहे बघा, डिवाइड केल्यानंतर हा बनेल तुमचा बेटा x square plus y square, क्या बनेगा ये x square plus minus four by three times of x plus six by three times of y minus यहाँ पे आएगा बेटा आपका four by three is equal to zero. तो ये हो गया हमारा एक्स वाई स्क्वायर।
minus four by three times of x plus ये हो गया बेटा अपना two y minus of four by three is equal to zero, minus of four by three is equal to zero. इसी को बोलेंगे बेटा अपन जनरल equation of circle में हमने इसको कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब इसको अगर मैं कंपेयर करूं बेटा, अब अगर मैं इसको कंपेयर करूं तो यहाँ से हमको जी एफ और सी का वैल्यू मिलेगा। तो टू जी का वैल्यू कितना हो गया, minus of four by three, two F है ना, two g x plus two f y plus c होता है। सो टू एफ का वैल्यू कितना हो गया आपका, टू हो गया। सी का वैल्यू कितना आ गया बेटा मेरा, minus of four by three आ गया है ना। तो यहाँ से मेरे को मिल जाएगा g is equal to two से डिवाइड कर दो दोनों साइड में, minus two by three, F फिर से टू से डिवाइड किया तो एफ का वैल्यू वन, सी का वैल्यू हो गया बेटा मेरा minus of four by three. और पीछे देख सकते हो अगर Circle जनरल फॉर्मेट में दिया बेटा तो पैरामेट्रिक equation क्या होंगे, x is equal to minus g plus r cos of theta, y is equal to minus f plus r sine of theta. इसको यूज करेंगे हम लोग। तो पहले रेडियस भी निकाल लेते हैं बेटा, ठीक है। जी एफ और सी हमको मिल गया, तो आर का वैल्यू हो जाएगा रूट ऑफ का एस तो r root of g square plus f square minus of c. तो आर हो जाएगा बेटा हमारा रूट ऑफ जी स्क्वायर अगर मैं करूँ तो ये हो जाएगा फोर बाय नाइन, इसका स्क्वायर करना है, ठीक है। एफ स्क्वायर तो वन आएगा और सी माइनस सी है तो ये माइनस ऑफ माइनस तो ये प्लस हो जाएगा यहाँ पे, है ना। तो याला सॉल्व करूया, आरचं वैल्यू मिळेल। तो r is equal to root of ये हो गया मेरा four by nine plus one plus four by three plus one plus four by three आ जाएगा बेटा, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व करेंगे, देखो क्या आएगा। याला असं केलं, ठीक है। अभी देखते हैं बेटा r is equal to four by nine plus one plus four by three है ना, तो r is equal to हो जाएगा बेटा मेरा एलसीएम ले लिया तो इसको तो मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। याला तुम्ही नाईननी मल्टीप्लाई डिवाइड केलं असेल, याला थ्रीनी मल्टीप्लाई डिवाइड केलं असेल तो ट्वेल्व आएगा, है ना। इसको तुमने नाइन से मल्टीप्लाई डिवाइड किया रहेगा बेटा ये वन को, इसको थ्री से मल्टीप्लाई डिवाइड किया रहेगा ताकि सभी का डिनोमिनेटर जो है वो नाइन आ जाए, ठीक है। तो आर इज इक्वल टू, ये आएगा अपना thirteen plus twelve twenty five, तो ट्वेंटी फाइव बाय नाइन, तो आर का वैल्यू हो गया बेटा अपना फाइव बाय थ्री, आर का वैल्यू हो गया अपना फाइव बाय थ्री। तो एक जनरल equation of circle हमको दिया था, हमने पहले उसका सेंटर की कोऑर्डिनेट माइनस जी और माइनस एफ निकाला, रेडियस निकाला। <coughs> आगे क्या करेंगे सर देखो, तो for general equation of the circle, तो for x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. Parametric equations क्या होते हैं, x is equal to minus g plus r cos of theta and y is equal to minus f plus r sine of theta are parametric equation. ये होंगे बेटा तुम्हारे पैरामेट्रिक equation, ठीक है, आर पैरामेट्रिक इक्वेशंस। तो आई होप एंड बिलीव कि हा पार्ट आपल्याला अगदी क्लिअर असेल बेटा। इथं वैल्यूज रख दो बेटा, तो क्या आएगा, x is equal to, है ना, x is equal to क्या आएगा देखो, g का वैल्यू कितना है तुम्हारा माइनस टू बाई थ्री है, तो minus of minus two by three करोगे तो प्लस टू बाई थ्री आ गया। R का वैल्यू कितना है फाइव बाई थ्री है, कॉस ऑफ थीटा, ये रख दिया यहाँ पे। Y का वैल्यू देखो, y का वैल्यू आ जाएगा आपका y is equal to minus of f, तो f का वैल्यू वन है तो माइनस ऑफ f हो जाएगा आपका माइनस वन प्लस r का वैल्यू हो गया बेटा मेरा फाइव बाई थ्री और ये हो गया मेरा साइन ऑफ थीटा। तो इसी को बोलेंगे बेटा हम लोग parametric equations of the circle, ठीक है। तो याला तुम्ही सॉल्व सुद्धा करू शकता। थ्रीनी मल्टीप्लाय केलं की हा काय होणार आहे, three x is equals to two plus five cos of theta and यहाँ से अगर देखोगे थ्री से मल्टीप्लाई किया तो three y is equals to minus three plus five sine of theta. बस इतना लिख दो, इसको बोलोगे parametric equation of the circle. तो सिंपल सी तुमको डायरेक्ट इक्वेशंस याद रखनी है बेटा, parametric equations of circle directly लक्षात ठेवायचं आहे तुम्हाला। जर circle, अ, x square plus y square is equals to r square फॉर्मॅटमध्ये दिलं तर हा पॅरामेट्रिक equation असणार आहे आर कॉस थिटा आणि आर साइन थिटा। या फॉर्मॅटमध्ये असेल तर h plus r cos theta y is equals to k plus r sine theta. General format में दिया तो minus g plus r cos theta x हो जाएगा और वाई हो जाएगा बेटा आपका minus f plus r sine of theta. तो इसको ध्यान में रखोगे। बढ़ते बेटा नेक्स्ट बघा कन्सेप्ट आहे तुमचं, अ, हा अगदी इम्पॉर्टंट कन्सेप्ट असणार आहे बेटा आपल्या, अ, आजच्या सेशनमधला सर्वात, ठीक है। तो बात करें बेटा तो intersection of line and circle, ये जो कंसेप्ट अभी हम लोग पढ़ने वाले इसी से सेम कंसेप्ट बेटा आपको आगे मिलेगा जब हम लोग कोनिक सेक्शन पढ़ेंगे, उसमें intersection of line and parabola, intersection of line and ellipse, line and hyperbola, ये सारी कंसेप्ट वहाँ पे आएगी, ठीक है। तो इसको थोड़ा ध्यान देकर पढ़ना। तो क्या होता है sir intersection of line and circle देखते हैं। चलो तो यहाँ पे अगर हम लोग एक CIRCLE कंसिडर कर ले बेटा, अगर ये एक CIRCLE है ना और लाइंस ले लेते हैं कुछ, जैसे ये एक लाइन है, ये CIRCLE को दो पॉइंट पे कट कर कर जा रहे हैं, ये CIRCLE को, ये एक लाइन ले लेते हैं जो CIRCLE को टच कर कर जा रहे हैं, अरे।
ये एक लाइन ले लेता हूँ जो Circle को टच कर कर जा रहा है ऐसे, और ये एक लाइन होगा बेटा जो नॉट इंटरसेक्टिंग लाइन है, ठीक है। तो ये एक लाइन था जो Circle को दो पॉइंट पे कट कर कर जा रहा है, इसको हम लोग सेकेंट बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, सेकेंट। इसको हम लोग बोलते हैं tangent. और ये डू नॉट इंटरसेक्टिंग वाला लाइन है, ठीक है। ये एक सिंपल लाइन होगा Circle के विद रिस्पेक्ट टू, उसको कोई नाम नहीं होगा, ठीक है। वो Circle को टच कर कर भी नहीं जा रहा है, ना ही कट कर कर जा रहा है। तो आता कंडीशंस अपन बघणार आहोत। तो लाइन की equation तो हमको ऑलरेडी पता है क्या होता है बेटा, y is equal to m x plus c होता है। तो लेट कंसिडर कर लेते हैं, let y is equal to m x plus c be the line and x square plus y square is equals to r square be equation of a circle, be equation of a circle. तो यहाँ पे एक कंसेप्ट बेटा रिकॉल करो थोड़ा, जब हमने स्ट्रेट लाइन पढ़ा था बेटा, ठीक है, जब हमने स्ट्रेट लाइन कंसेप्ट पढ़ा था तो हमने वहाँ पे क्या देखा था बेटा कि किसी भी दो कर्व्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अगर मेरे को फाइंड करना है तो मैं क्या करूँगा, उन दोनों कर्व्स की equation को साइमल्टेनियसली सॉल्व करूँगा। तो यहाँ पे मेरे पास में एक लाइन है बेटा और एक Circle है, अगर इन दोनों को मैं साइमल्टेनियसली सॉल्व करूँ, अगर इन दोनों को मैं साइमल्टेनियसली सॉल्व करूँ तो मेरे को क्या मिलेगा, point of intersection of line and circle मिलेगा, ठीक है। या दोघांच्या equation ला जर मी सायमल्टेनियसली सॉल्व केलं तर मला point of intersection of line and circles मिळणार आहे तिथं, ठीक है। सो ये था बेटा y is equal to m x plus c, circle था x square plus y square is equal to r square. तो यहाँ पे रख दो एक्स स्क्वायर प्लस वाई की जगह पे हमने किसको रखा बेटा, एम एक्स प्लस सी को रखा, तो एम एक्स प्लस सी का whole square is equal to r square. Open करो इसको तो क्या हो जाएगा, देखो x square plus m square x square plus two m c into x plus c square is equal to r square. इसको इस साइड में लेकर आ गया बेटा, एक्स स्क्वायर को यहाँ से कॉमन निकाला तो क्या हो रहा है देखो, one plus m square into x square. काय करतोय मी, लाईनचं equation आणि Circleचं equation सायमल्टेनियसली सॉल्व करतोय। क्यों कर रहे हो सर साइमल्टेनियसली सॉल्व, क्योंकि वहाँ से हमको point of intersection of line and circle मिलेगी, ठीक है। तो अगर मैं सॉल्व करूँ बेटा तो एक्स स्क्वायर को कॉमन निकाला तो बचेगा वन प्लस एम स्क्वायर, ये टर्म बचेगा हमारा two m c into x plus last term बचा हमारा c square minus r square is equal to zero. इसको प्रॉपरली ऑब्जर्व करो बेटा, कैपिटल ए का वैल्यू वन प्लस एम स्क्वायर हो गया। अगर इसको मैं बोल रहा हूँ कि ये क्वाड्रेटिक equation इन एक्स है तो ये ए हो जाएगा, बी क्या हो जाएगा बेटा आपका टू एम सी हो जाएगा और कैपिटल सी हो जाएगा हमारा c square minus of r square. तो it is a quadratic equation in x. क्या है ये क्वाड्रेटिक equation इन एक्स, हमने इसको बोल दिया। देख लो अगर मैं इसको साइमल्टेनियसली सॉल्व करूँ, सिंप्लीफाई करूँ तो मेरे पास में एक क्वाड्रेटिक equation इन एक्स आ जाएगा, तो वहाँ से हम लोग कैपिटल ए बी सी का वैल्यू लिख देंगे। अब ध्यान दो बेटा जो स्टेटमेंट बोल रहा हूँ, अब ये लाइन और Circle अगर दो डिफरेंट पॉइंट पे कट करेंगे तो यहाँ से हमको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन में दो डिफरेंट वैल्यूज ऑफ एक्स मिलनी चाहिए। तो दो डिफरेंट वैल्यूज ऑफ एक्स मिलनी चाहिए, इसका मतलब इस क्वाड्रेटिक equation के रूट्स कैसे आएंगे बेटा, रियल एंड डिस्टिंक्ट। इस क्वाड्रेटिक equation के रूट्स कैसे आएंगे, रियल एंड डिस्टिंक्ट आएंगे, है ना। सो अगर डेल्टा ग्रेटर देन जीरो हुआ इसके अंदर, तो इसके अंदर अगर डेल्टा ग्रेटर देन जीरो लिया हमने, डेल्टा मतलब क्या, B square minus four A C, ठीक है। सो हमको क्या मिलेगा बेटा, सेकेंड का कंडीशन मिलेगा। क्या मिलेगा, सेकेंड का कंडीशन मिलेगा। अगर हम लोग डेल्टा इक्वल्स टू जीरो ले ले बेटा, तो डेल्टा इज इक्वल्स टू क्या, जीरो लिया तो क्या मिलेगा, tangent का कंडीशन मिलेगा। अगर हम लोग डेल्टा लेस देन जीरो ले, अगर डेल्टा लेस देन जीरो ले, तो लेस देन जीरो लोगे तो एक्स की जो वैल्यूज होगी वो इमेजिनरी आएगी, मतलब एक्स की रियल वैल्यूज नहीं आ रही है। तो रियल वैल्यूज नहीं आ रही है, इसका मतलब Circle और लाइन कट नहीं कर रहे हैं बेटा, Circle और लाइन कट नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब डेल्टा ग्रेटर देन जीरो, इसका मतलब क्या हो जाएगा, एक्स की दो डिफरेंट वैल्यूज आएगी, तो Circle और लाइन दो डिफरेंट पॉइंट पे कट करेंगे, तो हमको सेकेंड का कंडीशन मिलेगा। डेल्टा इक्वल्स टू जीरो मतलब एक्स की दो रियल वैल्यूज आएगी बट इक्वल आएगी, है ना। सो इक्वल वैल्यू आएगी तो बेटा एक ही पॉइंट हमको मिल पाएगा वहां से, तो Circle और लाइन जो है वो एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे, तो हम लोग बोलते हैं उसको tangent. उसके बाद में अगर डेल्टा लेस देन जीरो है तो ये किसका कंडीशन हो गया बेटा, डू नॉट इंटरसेक्ट। ये किसका कंडीशन हो गया तुम्हारा, डू नॉट इंटरसेक्ट का कंडीशन हो गया। तो ये कंडीशंस हम लोग यहाँ पे बहुत इजीली याद रख सकते हैं। इसी को ध्यान में रख के बेटा हम लोग कंडीशन ऑफ टेंजेंसी डिराइव करते हैं, ठीक है। इसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग कंडीशन ऑफ टेंजेंसी डिराइव करते हैं। कंडीशन ऑफ टेंजेंसी मतलब एक लाइन अगर इस Circle को tangent है तो वो एक कंडीशन सेटिस्फाई करेगा हमेशा, कौन सा, delta is equal to zero. तो delta is equal to zero तुमको देगा बेटा condition of tangency. Delta is equal to zero तुमको देगा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। देखो अभी कंडीशन ऑफ टेंजेंसी आता कैसे ये बता दिया मैंने तुमको, ठीक है। सो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी अगर हम लोग देखें तो कैसे आएगा बेटा, delta is equal to zero ले लो। डेल्टा मतलब क्या sir, B square minus four A C, B square minus four A C, ठीक है। तो Circle और लाइन एक ही पॉइंट पे टच करेंगे तो लाइन जो है वो Circle को tangent होगा, इसलिए हम लोग delta is equal to zero लेकर कंडीशन ऑफ टेंजेंसी निकालते हैं। बी का वैल्यू था बेटा टू एम सी, उसका स्क्वायर करोगे तो ये आ जाएगा four M square C square minus four times of A का वैल्यू है देखो ऊपर लिखा हुआ है one plus M square, C का वैल्यू है बेटा C square minus of R square is equal to zero. ये फोर फोर जो है बेटा यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा, ये फोर कैंसिल आउट हो गया, ये फोर कैंसिल आउट हो गया। याला सिंप्लीफाई करूया, काय येणार आहे बघा, M square C square minus one into C, तो ये C square minus one into minus R square करोगे तो प्लस आर स्क्वायर आएगा, minus M square C square आएगा, और ये हो जाएगा बेटा minus m square into minus r square, तो plus m square r square. Distribute करून सिंप्लीफाई करा, तुम्हाला फार कन्फ्युजन असतो लहान लहान गोष्टीत, बघून घ्या। तो यहाँ पे अगर देखे बेटा तो m square c square, m square c square cancel out हो गया, और ये जो equation बच रहा है ना बेटा आपका minus of c square plus r square plus m square r square is equal to zero. तो ये माइनस ऑफ सी स्क्वायर को राइट में ट्रांसफर कर दो, माइनस ऑफ सी स्क्वायर को राइट में ट्रांसफर कर दो, तो ये आएगा बेटा आपका r square m square, sorry r square plus r square m square is equal to c square. इसी को बोलते हैं बेटा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, इसी को बोलते हैं condition of tangency of circle x square plus y square is equal to r square. तो ये किसका कंडीशन ऑफ टेंजेंसी है वो भी ध्यान में रखो बेटा, c square is equal to r square plus r square m square, ठीक है, c square is equal to r square plus r square m square, ये होता है condition of tangency of circle x square plus y square is equal to r square. तो अगर एक लाइन एक Circle को tangent है तो ये कंडीशन वो हमेशा सेटिस्फाई करेगा। एक लाइन अगर बेटा एक Circle को tangent है तो ये कंडीशन वो हमेशा सेटिस्फाई करेगा। तो इसको प्रॉपरली जो है बेटा आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है कि condition of tangency of circle क्या होगा। आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं। देखो next condition of tangency of circle कौन सा था, वो x square plus y square is equal to r square के लिए था। अगर जनरल Circle रहेगा तो क्या होगा सर, अगर जनरल Circle रहेगा तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या होगा देखो, तो for general circle, for general circle condition of tangency क्या होगा वो देखते हैं। तो ये हमने जो पीछे चीजें पढ़ी बेटा, ये x square plus y square is equal to r square, इस Circle के लिए कंडीशन ऑफ टेंजेंसी पढ़ा। अब एक अगर जनरल Circle रहता है तो क्या होगा वो देखते हैं। तो एक Circle ले लेते हैं हम लोग पहले, ठीक है। ये एक लाइन जो है बेटा इसको tangent है, ये एक लाइन जो है इसको tangent है। तो अगर कोई लाइन Circle को tangent होगा तो क्या होगा बेटा देखो, परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन, ये सेंटर है तुम्हारा, यहाँ से मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया इस लाइन के ऊपर, इसको मैं डी बोल देता हूँ बेटा। तो perpendicular distance between centre and line किसके बराबर आएगा बेटा, रेडियस के बराबर आएगा। तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या है जनरल Circle का, d is equal to r, d is equal to r, ठीक है। सो d is equal to r, ये होगा बेटा आपका condition of tangency of general circle, ठीक है। D is equal to r, d क्या है, perpendicular distance between centre and line. D को क्या बोलेंगे हम लोग, perpendicular distance between, perpendicular distance between centre and line, perpendicular distance between centre and line.
तो ये है बेटा तुम्हारा condition of tangency of general circle, ठीक है। अगर circle x square plus y square is equal to r square है तो उसका कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या है, c square is equal to r square plus r square m square. इसको डायरेक्टली तुमको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। जनरल Circle के लिए कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या है बेटा, d is equal to r. D यानी क्या है, perpendicular distance between centre and line, r यानी है तुम्हारा रेडियस। तो आई होप एंड बिलीव कि ये वाला पार्ट तुमको क्लियर है। एक लाइन तुमको दिया रहेगा, एक Circle तुमको दिया रहेगा, अगर वो लाइन उस Circle को tangent है तो ये वाला कंडीशन वो हमेशा सेटिस्फाई करेगा बेटा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर बेटा तुमको equation of tangent to the curve पूछा जाए, मतलब फाइंड करने के लिए बोला अब equation of tangent, अभी हमने देखा पीछे कि एक लाइन अगर एक Circle को tangent होगा तो वो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी को हमेशा सेटिस्फाई करेगा। नेक्स्ट अगर हमको equation of tangent फाइंड करने के लिए बोला जाए बेटा, तो equation of find sorry equation of tangent find करने के लिए दो डिफरेंट वेज होंगे। Equation of tangent फाइंड करने के लिए दो डिफरेंट वेज होंगे बेटा। फर्स्ट वे है when point on the curve is given, when point P x one comma y one on a curve is given. तो इसको थोड़ा लिख लेना बेटा, ये क्वेश्चन से ज़्यादा क्लियर होगा। अभी जो मैं स्लाइड पढ़ा रहा हूँ ये तुमको इजी जाने के लिए मैं कुछ चीज़ें लिखवा कर रख रहा हूँ, तो क्वेश्चन पढ़ते वक्त ये ज़्यादा बेटर समझेगा। बस अभी इसको लिख, लिख लेता हूँ मैं। तो when point on the curve, when point P x one comma y one on the curve is given, तो equation of tangent फाइंड करने के लिए तुमको क्या करना है बेटा, देखो अगर तुमको पॉइंट ऑन द कर्व दिया तो equation of tangent to the circle find करना है या equation of tangent to the curve find out करना है, तो उसको कैसे फाइंड करेंगे देखो बेटा, सिंपल रहेगा। Equation ऑफ कर्व में क्या करना है बेटा, तुमको एक्स स्क्वायर को रिप्लेस कर लेना है, एक्स स्क्वायर को रिप्लेस कर लेना है, ठीक है। ये जो एरो दिख रहा है ना, ये रिप्लेस का एरो है। एक्स स्क्वायर के जगह पे रिप्लेस कर देना है तुमको एक्स एक्स वन को। वाई स्क्वायर अगर आता, आता है equation ऑफ द कर्व में तो उसको रिप्लेस कर लो वाई वाई वन से। अगर एक्स आया बेटा तो इसको रिप्लेस करोगे तुम लोग x plus x one by two से। अगर वाई आ गया तो वाई को रिप्लेस करना है तुमको y plus y one by two से। क्या लिख रहे हो सर, ये क्वेश्चन से क्लियर करता हूँ बेटा, पहले ही बोला है, ठीक है, कि equation of tangent तेरे को क्वेश्चन में अगर पूछा और पॉइंट ऑन द कर्व दिया तो ये equation of tangent फाइंड करने का एक तरीका होता है। सर ये आ कहाँ से रहा है बेटा, ये डेरिवेटिव का यूज कर कर वगैरह आता है, ठीक है, इसलिए उसका डेरिवेशन तुमको इलेवेंथ में देखने के लिए नहीं मिलेगा, तुम ट्वेल्थ में जाओगे तो वहाँ मिल जाएगा। यहाँ पे तुम्हारे पास में एक ट्रिक होता है बस कि equation ऑफ कर्व तुमको दिया रहेगा, उसके ऊपर का पॉइंट दिया रहेगा, तो equation of tangent कैसे निकालने का। इक्वेशन ऑफ कर्व में एक्स स्क्वायर की जगह पे एक्स एक्स वन लिख दो, वाई स्क्वायर की जगह पे वाई वाई वन लिख दो, एक्स की जगह पे x plus x one by two लिखो, वाई की जगह पे y plus y one by two लिखो। अगर sir point on the curve नहीं दिया तो क्या करोगे, देखो when point on the curve is not given, तो इसके लिए अलग वे होता है। When point on a curve is not given.
When point on a curve is not given, तो equation of tangent find out करने के लिए क्या करोगे बेटा, खुद से अज्यूम कर लोगे, let y is equals to m x plus c be the equation of tangent, y is equals to m x plus c be equation of a tangent, ठीक है, y is equals to m x plus c be the equation of tangent बेटा, ठीक है। अब इसमें equation of tangent निकालते वक्त दो अननोन बचेंगे m और c, तुम्हाला हे क्वेश्चन वरून जास्त क्लियर होईल, फक्त बघत चला। तो m और c निकालने के लिए दो कंडीशन यूज, एक बार यूज करोगे गिवन इंफॉर्मेशन और एक बार यूज करोगे बेटा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, एक बार यूज करोगे condition of tangency to find m and c, to find m and c. तो ये बस लिख कर रहने दो, क्वेश्चन से तुमको सारी चीजें मैं जो है बेटा वो क्लियर करवाता हूँ। आते हैं क्वेश्चन पे, देखो पढ़ सकते हो। फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, find the equation of a tangent to the curve, ठीक है। कंडीशन ऑफ टेंजेंसी का यूज कहाँ होगा सर, अपन ने जो डिराइव किया पीछे equation of condition of tangency, ये जो आपने डिराइव किया ना कहाँ पे यूज होगा, तो equation of tangent find करने के लिए यूज होगा बेटा वो सेकंड वे में, ठीक है। जब पॉइंट ऑन द कर्व नहीं दिया हुआ रहेगा तब यूज होगा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी का। देखते हैं कैसे आते हैं बेटा, आ जाओ। पीछे जो पढ़ा उसमें से सिर्फ कंडीशन ऑफ टेंजेंसी याद रखना था, बाकी सब मैं समझा रहा हूँ। Equation of tangent हमको यहाँ पे फाइंड करना है बेटा, कौन सा कर्व है, इक्वेशन ऑफ कर्व हमको दिया हुआ है, तो इक्वेशन ऑफ कर्व यहाँ पे लिख देता हूँ बेटा। इक्वेशन ऑफ कर्व हमको दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है देखो, x square plus y square minus three x plus two y is equal to zero. Equation of tangent निकालने के लिए पॉइंट ऑन द कर्व दिया हुआ है, कहाँ पे निकालो बोल रहा है बेटा equation of tangent, ओरिजिन पे, और ओरिजिन इस कर्व के ऊपर लाई कर रहा है क्या देखो, अगर मैं x की जगह पे जीरो रखूं, y की जगह पे जीरो रखूं, तो zero is equal to zero आएगा, मतलब ओरिजिन इस कर्व के ऊपर लाई कर रहा है। तो फर्स्ट केस बेटा equation of tangent तुमको फाइंड करना है, उसके ऊपर का पॉइंट तुमको दिया है, तो क्या बोल रहा है सीधे सीधे एक्स स्क्वायर को रिप्लेस कर दो एक्स इंटू एक्स वन से, वाई स्क्वायर को रिप्लेस कर दो वाई इंटू वाई वन से, एक्स को रिप्लेस करोगे बेटा x plus x one by two से, वाई को रिप्लेस करोगे y plus y one by two से, तो तुमको equation of tangent मिल जाएगा। तो इक्वेशन ऑफ कर्व ये था। तो to get equation of tangent, to get equation of tangent क्या करना है देखो, सिंपल क्या रहेगा देखो बेटा, इक्वेशन ऑफ कर्व तुमको दिया हुआ है, equation of tangent अगर तुमको पता करना है तो क्या करोगे देखो, एक्स स्क्वायर रिप्लेस कर दो किससे, एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर रिप्लेस कर दो बेटा किससे, वाई वाई वन से, एक्स को रिप्लेस कर दो किससे, x plus x one by two से। ये हमेशा ऐसे ही होगा सर, वाई को रिप्लेस करोगे y plus y one by two से, वाई ला कशाने रिप्लेस करायचंय, y plus y one by two नी रिप्लेस करायचंय, तो ये होगा बेटा देयरफॉर equation of tangent आएगा मेरे पास, ऊपर जो लिखा हुआ है वो इक्वेशन ऑफ कर्व है। Equation of tangent के लिए एक्स स्क्वायर की जगह पे हम लोग लिख देंगे x x one, y square की जगह पे लिख देंगे बेटा हम लोग y y one minus three times of x की जगह पे लिखेंगे x plus x one by two, x की जगह पे लिखेंगे x plus x one by two, y की जगह पे लिखेंगे बेटा y plus y one by two, y की जगह पे लिखेंगे y plus y one by two is equal to ये हो गया आपका जीरो, इक्वल्स टू ये हो गया बेटा आपका जीरो। तो ये टू टू कैंसिल आउट हो गया है ना। एक्स वन के जगह पे क्या रखोगे सर, जीरो, वाई वन की जगह पे क्या रखोगे, जीरो। तो पॉइंट दिया हुआ था जीरो कॉमा जीरो, इसका मतलब एक्स वन वाई वन ये हो जाएगा आपका, है ना। तो याला पुट करा तुम्ही, तो इसको अगर पुट करोगे बेटा इसके अंदर तो ये क्या आ जाएगा, zero plus zero minus three by two into x plus zero plus y plus zero is equal to zero. याला जर आपण सॉल्व केलं की आपल्याला equation मिळेल, ये हो जाएगा minus three by two times of x plus y is equals to zero. टूनी मल्टीप्लाई करूँगे, माइनस टू नी मल्टीप्लाई करूँगे, three x minus two y is equals to zero. ये हो गया तुम्हारा equation of tangent, ये हो गया बेटा अपना equation of tangent, ठीक है। तो आई होप एंड बिलीव कि हा पार्ट आपल्याला क्लिअर असेल। Equation of tangent जर मला फाइंड करायचं असेल तर मी काय करणार आहे, equation of tangent जर मला फाइंड करायचं असेल तर मी काय करणार आहे बेटा, इक्वेशन ऑफ द कर्वमध्ये एक्स स्क्वेअरला रिप्लेस करेल एक्स इंटू एक्स वननी, वाय स्क्वेअरला रिप्लेस करेल वाय इंटू वाय वननी, एक्सला रिप्लेस करणार आहे x plus x one by टूनी, वायला रिप्लेस करणार आहे y plus y one by टूनी, है ना। तो एक्स वन वाई वन क्या रखेंगे सर, जो भी पॉइंट रहेगा बेटा पॉइंट ऑन द कर्व उसकी कोऑर्डिनेट्स आप पुट कर दो, जो भी पॉइंट रहेगा पॉइंट ऑन द कर्व उसकी कोऑर्डिनेट्स आप पुट कर दो, है ना। सो आई होप कि ये पॉइंट अपने को पूरा क्लियर है। Equation of tangent पूछा था, पॉइंट ऑन द कर्व दिया हुआ है, इक्वेशन ऑफ द कर्व दिया हुआ है, ऐसे उसका equation of tangent फाइंड कर लोगे। यस, आगे बढ़ते बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो, क्या दिया हुआ है, find the equation of a tangent to the circle. अब देखो बेटा CIRCLE जो है ना वो तुमको parametric form के अंदर दिया हुआ है। इसके पहले CIRCLE जो है वो कार्टेशियन equation के फॉर्म में दिया हुआ था, तो फिर इजी है। कार्टेशियन इक्वेशनच्या फॉर्मॅटमध्ये जर CIRCLE दिलं असेल किंवा इक्वेशन ऑफ द कर्व दिलं असेल आणि त्यावरचा पॉईंट दिला असेल तर नेहमी तुम्ही असंच करणार आहात, है ना। जैसे कि अगर और एक एग्जांपल लें, यहाँ पे अगर मैं और एक एग्जांपल ले लूँ कि जैसे x square plus y square is equal to twenty five, एट थ्री कॉमा फोर अगर बोला बेटा, है ना, ये एक CIRCLE था x square plus y square is equal to twenty five और पॉइंट है थ्री कॉमा फोर, तो ये पॉइंट जो है वो पॉइंट CIRCLE के ऊपर का पॉइंट है, देख लो। एक्स के जगह पे थ्री रखोगे तो क्या आएगा नाइन, वाई की जगह पे फोर रखोगे तो सिक्सटीन, तो nine plus sixteen twenty five. तो पॉइंट ऑन द कर्व है बेटा। Equation of tangent निकालने के लिए क्या करोगे, तो therefore equation of tangent क्या हो जाएगा, देयरफॉर equation of tangent क्या हो जाएगा बेटा आपका, एक्स स्क्वायर की जगह पे लिखोगे x x one, x square की जगह पे लिखोगे आप x x one plus y square की जगह पे लिखोगे आप y y one is equal to twenty five, y square की जगह पे आप लिखोगे वाई वाई वन, ठीक है। क्या करना है, यही करना है, एक्स स्क्वायर की जगह पे लिखना है x into x one, y square की जगह पे लिखना है y into y one. X अगर आता तो उसके जगह पे लिखते हैं x plus x one by two, y अगर आता तो उसके जगह पे लिखते बेटा y plus y one by two, है ना। तो ये मिल गया बेटा आपको equation of tangent क्या हो जाएगा, देखो ये, ये हो गया हमारा थ्री एक्स प्लस ये हो गया हमारा four y is equal to twenty five, ये हो गया हमारा फाइनल equation of tangent. तो ऐसे सिंपल सा क्वेश्चन रहेगा to find the equation of tangent. अगर पॉइंट ऑन द कर्व दिया तो बहुत इजीली हम लोग equation ऑफ द कर्व पे से equation of tangent लिख सकते हैं। बघा यामध्ये आता equation ऑफ द CIRCLE जे आहे बेटा तुम्हाला पॅरामेट्रिक equation च्या फॉर्मॅटमध्ये दिलेलं आहे आणि पॉईंट सुद्धा तुम्हाला पॅरामीटरचं यूज करून फाइंड करायचं आहे, ठीक है। तो पहले ले लेते हैं बेटा x is equal to, x is equal to five cos of theta, y is equal to five sine of theta. तो equation of CIRCLE हम लोग पहले निकाल लेते हैं बेटा। Equation of CIRCLE क्या होगा देखो, x is equal to five cos theta दिया हुआ है, y is equal to five sine of theta दिया है, तो यहाँ से कॉस थीटा आ जाएगा बेटा, कितना हो जाएगा एक्स बाय फाइव। और वैसे ही आएगा हमारे पास साइन थीटा का वैल्यू, साइन थीटा का वैल्यू क्या आएगा देखते हैं। साइन थीटा का वैल्यू हो गया हमारा वाई बाय फाइव। तो यहाँ से equation of CIRCLE मिल जाएगा हमको, देखो कैसे cos square theta plus sine square of theta अगर मैं वन ले लूँ तो ये हो जाएगा बेटा x square by twenty five plus y square by twenty five is equal to one. तो ये हो जाएगा हमारा x square plus y square is equal to twenty five. ये हो गया बेटा हमारा equation of circle x square plus y square is equal to twenty five. ये हो गया बेटा <laughs> equation ऑफ द CIRCLE. बघा पॅरामेट्रिक equation तुम्हाला क्वेश्चनमध्ये दिलेले, त्यावरून तुम्ही पहिले equation of the curve find out केलंय. कसं पॅरामीटरला एलिमिनेट करायचं. कॉस थीटा हो गया बेटा यहाँ से x by five, sine theta हो जाएगा y by five, cos square theta plus sine square theta one use किया तो यहाँ से हमको CIRCLE का equation मिल गया. अब बेटा equation of tangent हमको फाइंड आउट करना है, उसके लिए equation ऑफ कर्व हमको पता चल गया। और क्या पता चाहिए? पॉइंट ऑन द कर्व दिया हुआ है, ठीक है। पॉइंट क्या दिया हुआ है देखो, theta is equal to pi by three. Now theta is equal to pi by three है, theta is equal to pi by three है। तो एक्स यानी क्या था देखो, एक्स यानी था फाइव कॉस ऑफ थीटा, तो ये हो जाएगा बेटा आपका एक्स यानी five cos of pi by three, तो ये हो गया एक्स यानी five into one by two. And y is equal to क्या है देखो, y is equal to अपना है फाइव साइन ऑफ थीटा, तो y का वैल्यू हो जाएगा हमारा five into sine of pi by three, तो ये हो गया बेटा हमारा five into sine pi by three का वैल्यू कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। तो यहाँ से पॉइंट आ जाएगा बेटा मेरे पास में, सो पॉइंट हो जाएगा हमारा, पॉइंट क्या हो जाएगा देखो, एक्स कोऑर्डिनेट है तुम्हारा five by two, x coordinate है तुम्हारा five by two, Y coordinate क्या है बेटा देखो, वाई कोऑर्डिनेट है तुम्हारा five root three by two, Y coordinate है तुम्हारा five root three by two, ठीक है। तो पॉइंट ऑन द कर्व तुमको यहाँ पे मिल चुका है बेटा, पॉइंट ऑन द कर्व अपने को यहाँ पे मिल चुका है। इक्वेशन ऑफ द कर्व भी हमको मिल चुका है। तो equation of tangent कैसे आएगा वो देख लेते हैं। तो now equation of tangent to the curve, now equation of tangent to the curve, equation of a tangent to x square plus y square is equals to 25, x square plus y square is equals to 25 at a point P. P की कोऑर्डिनेट्स क्या है बेटा, five by two comma five root three by two is. तो equation of tangent कैसे निकालोगे वो देखो अभी यहाँ पे प्रॉपरली देखो, इक्वेशन ऑफ द कर्व और पॉइंट दोनों भी तुमको डायरेक्टली नहीं दिए थे बेटा, ठीक है, पैरामेट्रिक इक्वेशंस का यूज कर कर दिया था। तो पैरामेट्रिक इक्वेशन पे से हमने equation of circle पहले फाइंड कर दिया। पॉइंट बोला उसने at theta is equal to pi by three, तो एक्स आणि वायच्या इक्वेशनमध्ये तू पुट केल्यानंतर तुला एक्स कोऑर्डिनेट आणि Y coordinate of the point मिळेल, ठीक है। इसको हम लोग अगर यहाँ पे रख दे बेटा, एक्स और वाई वाला जो पैरामेट्रिक equation है हमारे पास में उसमें, तो हमको एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट मिल जाएगा, जो कि आएगा आपका five by two comma five root three by two. तो equation of tangent हमारा क्या होगा ये देखते हैं। काय करतो आपण to find the equation of tangent करण्यासाठी एक्स स्क्वेअरला रिप्लेस करतो कशाने, तो equation of tangent टू, तो ये आ जाएगा बेटा x x one plus x स्क्वायरला रिप्लेस केला एक्स एक्स वन नी, वाई स्क्वायरला रिप्लेस केला वाई वाई वन नी। एक्स वन की जगह पे लिखोगे फाइव बाई टू, तो ये हो गया x into five by two plus y one की जगह पे हम लोग लिखेंगे बेटा five root three by two को is equal to twenty five, है ना। टू नी मल्टीप्लाई करून टाका तो ये हो जाएगा हमारा five x plus Five root three into y is equal to two नी मल्टीप्लाई के की राइटला येणार है फिफ्टी। तो ये हो गया बेटा हमारा final equation of a tangent, ये हो गया हमारा final equation of a tangent. तो इसके अंदर मेरे अकॉर्डिंगली तुमको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि equation of tangent निकालने के लिए जब पॉइंट ऑन द कर्व किया दिया, एक्स स्क्वायर को रिप्लेस करोगे एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को रिप्लेस करोगे वाई वाई वन से, एक्स को रिप्लेस करोगे बेटा x plus x one by two से, वाई को रिप्लेस करोगे y plus y one by two से। अब जाते हैं बेटा सेकंड केस के ऊपर कि अगर तुमको पॉइंट ना दे और equation of tangent पूछे तो कैसे सॉल्व करेंगे, आते हैं इस पे देखो। Find the equation of a tangent to the circle, circle का equation दिया हुआ है और विथ स्लोप माइनस टू। देखो सेकंड वे, अब ये समझाता हूँ कि सेकंड ब्रांच एक्चुअल में क्या बोलना चाह रहा है, कैसे यूज करना है इसको। जब पॉइंट ऑन द कर्व नहीं दिया तो क्या बोल रहा है बेटा, खुद से equation of tangent अज्यूम कर लो, y is equal to m x plus c. Y और x तो वेरिएबल है, तो दो अननोन बचे इसके अंदर m और c। आता ते दोन अननोन आपल्याला फाइंड करावं लागणार है, दो अननोन अपने को फाइंड करने पड़ेंगे। उसके लिए लगती है बेटा दो कंडीशन। कौन सी दो कंडीशन होगी, एक क्वेश्चन में दिया रहेगा और एक यूज करना है तुमको कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, एक यूज करना है बेटा आपको कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। यहाँ पे आते हैं equation of tangent फाइंड करने के लिए पॉइंट ऑन द कर्व नहीं दिया है, मतलब क्या करोगे, खुद से अज्यूम कर लोगे। Let y is equal to m x plus c be the equation of tangent, let y is equal to m x plus c be the equation of tangent, be the equation of a tangent. खुद से अज्यूम कर लिया बेटा हमने कि ये एक equation of tangent है बोलकर। दो अननोन है इसमें, y और x वेरिएबल है, m और c दो अननोन हो गए। अब m और c का वैल्यू निकालने के लिए उसने बोल दिया है तुमको ऑलरेडी, दो कंडीशन यूज होगी, कौन सी, एक यूज होगा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी और एक कंडीशन क्वेश्चन में दिया रहेगा। क्वेश्चन में दिया हुआ है बेटा स्लोप माइनस टू है, तो पहला लिखा मैंने गिवन इंफॉर्मेशन, फर्स्टली यूज होगा बेटा गिवन इंफॉर्मेशन। क्या दिया हुआ है बेटा, slope is equal to minus of two, slope of tangent, slope of tangent कितना है आपका, माइनस ऑफ टू है। इसका मतलब m का वैल्यू हमारा माइनस ऑफ टू है, m का वैल्यू कितना है बेटा हमारा माइनस ऑफ टू। तो ये यूज कर लिया मैंने फर्स्ट कंडीशन। आगे बढ़ते हैं बेटा, आते हैं सेकंड कंडीशन यूज करते हैं। क्या होगा second condition sir, second condition use करना है तुमको हमेशा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी आपको लगाना है बेटा, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी आपको यहाँ पे लगाना है। क्या होता है बेटा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, देखो Circle कौन सा है सर, सेंटर एट ओरिजिन वाला, मतलब x square plus y square is equal to r square है। तो ये सर आपने पीछे कंडीशन ऑफ टेंजेंसी याद करने के लिए बोला, इसको देख लो।
अगर x square plus y square is equal to r square circle रहेगा तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी है c square is equal to r square plus r square m square, r square plus r square m square. और जनरल CIRCLE अगर रहेगा तो sir d is equal to r, where d क्या है, perpendicular distance between centre and line. इसको भी यूज कर कर बताऊंगा, आते हैं इस पे बेटा। अभी जो CIRCLE है वो कौन सा CIRCLE है, x square plus y square is equal to r square वाला CIRCLE है। तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी हो जाएगा c square is equal to r square m square plus r square. ये कहाँ से आया है ये समझ लो बेटा, condition of tangency of circle directly याद रखना है। तो ये condition of tangency of circle c square is equal to r square plus r square m square या r square m square plus r square बेटा। तो यहाँ से मिलेगा तुमको सी का वैल्यू, तो c square is equal to r square का वैल्यू है बेटा 16, CIRCLE की equation पे से मिलेगा आर स्क्वायर का value, x square plus y square is equal to r square circle है तो आर स्क्वायर का वैल्यू 16 है, इंटू एम स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पे रख दो माइनस टू का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन, तो यहाँ से सी स्क्वायर का वैल्यू आएगा sixteen into four plus sixteen, तो ये हो गया बेटा मेरा c square is equal to sixty four plus sixteen, तो सी स्क्वायर का वैल्यू हो गया बेटा हमारा 18, तो सी का वैल्यू आ जाएगा four root of five. Square root तुम्ही कॅल्क्युलेट करा, ट्वेल्थ सायन्स स्टुडंट आहात तुम्ही आता, ठीक आहे। ॲडिशन मल्टिप्लिकेशन सबट्रॅक्शन हे विचारत नका जाऊ, मलाही नाही जमत, ठीक है। तो सी हो गया तुम्हारा फोर रूट फाइव। आगे बढ़ते हैं बेटा, एम मिल गया सी मिल गया, equation of tangent तुम लोग लिख सकते हो। सी की जो है यहाँ पे आप दो वैल्यूज भी ले सकते हो अलग अलग प्लस माइनस के साथ। तो equation of tangent होता है, equation of tangent होगा बेटा y is equal to m x plus c, values रख दो इधर तो ये हो जाएगा y is equal to m का वैल्यू था माइनस ऑफ टू, तो ये हो गया बेटा minus two x plus c के जगह पे आ जाएगा plus minus four root five, c के जगह पे आ जाएगा बेटा plus minus four root five. तो आई होप अँड बिलीव की हा पार्ट सुद्धा आपल्याला इथं अगदी क्लिअर असणार आहे, कशा प्रकारे आपण त्याला सॉल्व केलंय ते एकदा बघून घ्या, ठीक आहे। तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी एक बार यूज किया, एक बार यूज किया बेटा गिवन इन्फॉर्मेशन है ना। सो equation of tangent निकालने के लिए अगर पॉइंट नहीं दिया तो खुद से equation of tangent अज्यूम कर लो, let y is equal to m x plus c, दो अननोन निकालने के लिए दो कंडीशन लगा दो। यस, आगे बढ़ते बेटा, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। देखो यामध्ये सुद्धा परत काय फाइंड करायचंय तुम्हाला, equation of tangentच फाइंड करायचं आहे, ठीक है। और CIRCLE दिया हुआ है तुमको x square plus y square is equal to thirty six, which are perpendicular to the line five x plus y is equal to two बोल रहा है। तो CIRCLE दिया हुआ है बेटा x square plus y square is equal to thirty six.
तो आर स्क्वायर का वैल्यू आ गया अपने पास में यहाँ पे थर्टी सिक्स। तो ये क्लियर रखो पहले। अब equation of tangent निकालना है, पॉइंट ऑन द कर्व नहीं दिया है सर, तो फिर से सेकंड केस यूज करोगे, अज्यूम कर लेंगे sir, let y is equals to m x plus c be the equation of tangent. यहाँ से स्टार्ट करेंगे, let y is equals to m x plus c be the equation of a tangent. इसको हमने अज्यूम कर कर स्टार्ट किया कि y is equals to m x plus c be the equation of tangent. अब क्या करेंगे, दो अननोन है इसमें m और c, उनका वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए दो डिफरेंट कंडीशंस यूज होने वाली है। तो एक यूज होगा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, एक यूज होगा गिवन इंफॉर्मेशन। तो पहले यूज कर लेते हैं सर गिवन इंफॉर्मेशन। क्या है गिवन इंफॉर्मेशन, देखो tangent जो है बेटा वो इस लाइन को परपेंडिकुलर है, tangent जो है वो इस लाइन को परपेंडिकुलर है, तो इसका स्लोप और tangent का स्लोप कैसे रिलेट करेंगे, m one into m two minus one से रिलेट करेंगे बेटा। दो लाइन अगर परपेंडिकुलर है, थोड़ा याद करो पीछे स्ट्रेट लाइन पढ़ा है अपन ने, दोन लाईन जर परपेंडिक्युलर असेल तर m one into m two काय असतो, मायनस ऑफ वन असतो। मग या लाईनचं पहिले स्लोप फाइंड आउट करून घ्या। तो for line, for line five x plus y is equals to two, slope क्या हो जाएगा, स्लोप एम वन बोल देते हैं बेटा। अगर line a x plus b y plus c is equals to zero होगा सर, तो इसका स्लोप होता है तुम्हारा minus of a by b, बस वही यूज़ करो। तो अगर ये लाइन है तो इसका स्लोप हो जाएगा sir minus of five by one, तो इसका स्लोप है माइनस ऑफ फाइव। अब tangent जो है इसको परपेंडिकुलर है, tangent perpendicular to five x plus y is equals to two, therefore slope of tangent यानी क्या हो जाएगा minus one upon m one, तो slope of tangent आ जाएगा बेटा इसका निगेटिव रेसिप्रोकल, उल्टा किया और माइनस साइन दे दिया तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन बाय फाइव, है ना, उल्टा करना है और उसको माइनस साइन दे देना है, नेगेटिव रेसिप्रोकल, ठीक है, त्यामध्ये कन्फ्युजन नको, बघून घ्या ते एकदा। तो ये तुमको यहाँ पे क्लियर रहेगा। एम मिल गया सर, अब बचा कौन, सी। सर हमने एक बार गिवन इंफॉर्मेशन यूज किया और एक बार क्या यूज करेंगे, एक बार यूज करेंगे सर कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, एक बार यूज करेंगे कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। तो लगाओ कंडीशन ऑफ टेंजेंसी फिर। तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी अगर मैं यूज करूँ बेटा तो क्या आएगा वो देखो, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी अगर मैं यूज करूँ तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या आएगा, फिर से Circle जो है वो x square plus y square is equal to r square वाला Circle है, तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी होगा बेटा c square is equal to r square m square plus r square, तो ये हो जाएगा c square is equal to r square का वैल्यू थर्टी सिक्स, एम स्क्वायर का वैल्यू अगर देखोगे तो one by twenty five plus r square का वैल्यू फिर से थर्टी सिक्स, तो सी स्क्वायर हो गया बेटा हमारा thirty six by twenty five plus thirty six, thirty six by twenty five plus thirty six, ठीक है। याला क्रॉस मल्टीप्लाई करतो, बघा काय होणार आहे। Thirty six plus thirty six into twenty five upon twenty five. तो थर्टी सिक्स को अगर मैं बाहर निकाल दूं बेटा, ब्रैकेट में बचेगा one plus twenty five upon twenty five. Simplification देख लो कैसे कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा thirty six into twenty six upon twenty five. तो इसका स्क्वायर रूट अगर लोगे तो ये आएगा बेटा six by five root of twenty six, six by five root of twenty six. तो एम पता चल गया, सी पता चल गया, equation of लाइन में पुट कर लेना, एम पता चल गया, सी पता चल गया, y is equal to m x plus c में पुट कर लेना, you will get the equation of tangent, ठीक है। ये एम और सी का value y is equal to m x plus c में रख दो बेटा, equation of tangent जो है आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो ये भी तुमको इजीली समझना चाहिए बेटा, बार बार एक ही जो है प्रोसेस वो यूज़ करेगा। Equation of tangent हमको फाइंड करना है, पॉइंट ऑन द कर्व नहीं दिया तो हम लोग क्या करेंगे, खुद से अज्यूम कर लेंगे, let y is equal to m x plus c be the equation of tangent. M और सी दो अननोन है, दो अननोन को फाइंड करने के लिए दो कंडीशन लगती है। फर्स्ट यूज करोगे कंडीशन ऑफ टेंजेंसी और एक कंडीशन क्वेश्चन में दिया रहेगा। जैसे यहाँ पे बोला कि ये लाइन जो है वो tangent को परपेंडिकुलर है, तो इसका स्लोप निकाला, tangent का स्लोप इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल होगा। Tangent का स्लोप क्या होगा बेटा, इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल होगा। तो ये भी मेरे अकॉर्डिंगली तुमको क्लियर रहना चाहिए, इसको देखकर रखो। मिसलेनियस की ये क्वेश्चंस है, है ना, एक्सरसाइज में तो तुमको इस टाइप की क्वेश्चंस नहीं दिखेगी। तो ये प्योरली एंट्रेंस को ध्यान में रख के मैं पढ़ा रहा हूँ, तो लेते वक्त मैंने सिर्फ क्वेश्चन जो है मिसलेनियस के ले लिए थोड़े से, ठीक है, ताकि बुक के अंदर के ही क्वेश्चंस तुम्हारे कवर हो जाए। यानंतर अपन ऑब्जेक्टिव सुद्धा बघणार आहोत या चैप्टरचे, ठीक है, क्योंकि ये जो चैप्टर है बेटा ये सीईटी और JEE दोनों के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। JEE में यहाँ से हमेशा हर एक क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो एक क्वेश्चन आ रहा है मतलब इंपॉर्टेंट चैप्टर होगा ये। तो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा। देखो, if the tangent at three comma minus four to the circle, next question पढ़ो बेटा। अ, एक tangent at three comma minus four to the circle, तो ये जो पॉइंट है वो इस CIRCLE के ऊपर लाई कर रहा है, x square plus y square is equal to twenty five पे। देख लो रख के, एक्स के जगह पे थ्री रखा तो नाइन आएगा, फोर रखा माइनस फोर वाई की जगह पे तो सिक्सटीन आएगा, nine plus sixteen twenty five, twenty five is equal to twenty five. Equation को सेटिस्फाई कर रहा है, equation को सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब वो पॉइंट उस कर्व के ऊपर लाई करेगा, इसका मतलब बेटा वो पॉइंट उस कर्व के ऊपर लाई करेगा। अब क्या बोल रहा है, इस पॉइंट पे इस CIRCLE को ड्रॉ किया हुआ tangent आगे जाकर किसको टच कर रहा है, इस CIRCLE को जाकर टच कर रहा है, ठीक है। तो अभी जो सेकंड CIRCLE दिया है बेटा वो जनरल CIRCLE है, तो यहाँ पे जनरल CIRCLE का कंडीशन ऑफ टेंजेंसी यूज होने वाला है। तो पहले equation of tangent लिख देते हैं बेटा, देखो तो equation of tangent.
equation of tangent to कौन सा Circle बेटा? Two x square plus y square is equal to twenty five, x square plus y square is equal to twenty five at a point P 3 comma minus of 4, at a point P 3 comma minus of 4 is equation of tangent to the circle at a point 3 comma minus 4 is क्या रहेगा बेटा equation of tangent? X square को रिप्लेस किया एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को रिप्लेस किया वाई वाई वन से, और ये हो गया इक्वल्स टू में आपका 25, ये हो गया बेटा आपका इक्वल्स टू में 25। तो equation of tangent लिखने के लिए पॉइंट ऑन द कर्व तुमको दिया हुआ था तो डायरेक्टली लिख दोगे बेटा कैसे, एक्स स्क्वायर को रिप्लेस किया एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को रिप्लेस किया वाई वाई वन से, एक्स की जगह पे रखो, सॉरी एक्स वन की जगह पे रखो थ्री, तो ये हो गया थ्री एक्स, वाई वन की जगह पे माइनस फोर, तो ये हो गया minus four y is equal to twenty five is a tangent. अब प्रॉपरली देखो बेटा और क्या दिया हुआ है, गिवन ये जो लाइन है बेटा three x minus four y is equal to twenty five is also tangent to the circle, is also tangent to the circle, is also tangent to circle. कौन सा Circle बेटा? सेकंड Circle. Equation पढ़ो, x square plus y square plus eight x minus four y plus eight x minus four y plus c is equal to zero, plus eight x minus four y plus c is equal to zero, है ना। तो ये क्लियर होगा। अब ये लो जो लाइन है बेटा, ये सेकंड Circle जो दिया हुआ है ना तुमको, इसको भी tangent है। अब अगर ये लाइन इस Circle को tangent होगा तो ये कंडीशन ऑफ टेंजेंसी को सेटिस्फाई करेगा बेटा। अगर ये लाइन इस Circle को tangent होगा तो ये कंडीशन ऑफ टेंजेंसी को सेटिस्फाई करेगा। Condition of tangency c square is equal to r square m square plus r square यहाँ पे यूज नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि Circle जो है वो जनरल Circle है। इस बार Circle जो है बेटा वो जनरल Circle है, तो जनरल Circle का कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या होता है वो देखो। अगर कोई लाइन किसी Circle को tangent है तो क्या बोला था हमने, अगर कोई लाइन किसी Circle को tangent है बेटा तो क्या बोलोगे, perpendicular distance between, perpendicular distance between centre and line, है ना। इसको डी बोला था, ये किससे बराबर होगा, रेडियस के बराबर होगा बेटा, ठीक है। तो इसका पहले सेंटर लिख दो बेटा। सेंटर कैसे लिखेंगे सर, इसको कंपेयर करोगे, इसको कंपेयर करोगे तो टू जी का वैल्यू कितना हो गया, एट हो गया, टू एफ का वैल्यू हो गया बेटा माइनस ऑफ फोर, तो जी का वैल्यू हो गया तेरा फोर, एफ का वैल्यू हो गया माइनस ऑफ टू, तो सेंटर आ जाएगा तेरा, सेंटर कितना आ जाएगा देख ले, minus g comma minus of f, तो सेंटर आ जाएगा हमारा माइनस फोर कॉमा टू। तो ये माइनस फोर कॉमा टू ले लिया तूने सेंटर।
तो perpendicular distance between centre and line, line का equation है बेटा three x minus four y minus twenty five is equal to zero, किसके बराबर होगा? D is equal to R के बराबर होगा। तो यहाँ पे यूज करेंगे बेटा कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। तो by condition of tangency, by condition of tangency, अगर ये लाइन इस Circle को tangent है बेटा तो बाय कंडीशन ऑफ टेंजेंसी क्या लिख देंगे? D is equal to R. क्या होगा बेटा? D is equal to क्या होगा तेरा? आर होगा। डी क्या है sir? Perpendicular distance between centre and line. D क्या है? Perpendicular distance between, perpendicular distance between centre, centre की coordinate minus four by two and line का equation है बेटा मेरा, लाइन का equation है three x minus four y minus twenty five is equal to zero. ये किससे बराबर होगा? रेडियस से बराबर होगा। और ये किससे बराबर होगा बेटा? रेडियस से बराबर होगा। D is a perpendicular distance between centre and line. अब sir perpendicular distance between centre and line कैसे निकालेंगे? Perpendicular distance between point and line का हम लोगों ने स्ट्रेट लाइन में एक फॉर्मूला पढ़ा था बेटा। पॉइंट एक्स वन वाई वन है, line a x plus b y plus c है, तो a x one plus b y one plus c upon root of a square plus b square है ना, ये वाला formula a x one plus b y one plus c upon root of a square plus b square, perpendicular distance between point and line का फॉर्मूला ये होता था बेटा, इसी को यूज करेंगे। तो यहाँ पे पॉइंट एक्स वो है बेटा आपका माइनस फोर, वाई है टू, एक्स की जगह पे रखो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट, तो ये आएगा आपका थ्री इंटू एक्स की जगह पे रखा एक्स कोऑर्डिनेट, वाई की जगह पे रखा बेटा आपका y coordinate minus of twenty five upon root of x की कोएफिशिएंट का स्क्वायर प्लस वाई की कोएफिशिएंट का स्क्वायर, एक्स की कोएफिशिएंट का स्क्वायर प्लस वाई की कोएफिशिएंट का स्क्वायर। और आगे रेडियस लिखा हुआ है बेटा, रेडियस हम लोग यहीं पे निकाल सकते थे। आर का वैल्यू हो जाएगा हमारा root of g square plus f square minus of c, तो आर का वैल्यू आ जाएगा बेटा हमारा रूट ऑफ, आर का वैल्यू आ जाएगा हमारा रूट ऑफ, है ना, आर का वैल्यू निकाल कर यहाँ पे रखेंगे, आर का वैल्यू आ जाएगा sixteen plus four, sixteen plus four minus of c, sixteen plus four minus of c, तो root twenty minus of c, root twenty minus of c आएगा बेटा, ठीक है। प्रॉपरली देखो, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन नहीं है। इस पॉइंट पे इस Circle को ड्रॉ किया हुआ tangent, इसको भी tangent है, ठीक है। तो ये पॉइंट ऑन द Circle था, तो equation of tangent डायरेक्टली लिख दिया। अब ये लाइन इस Circle को tangent है, तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी सेटिस्फाई करेगा, वो होता है बेटा D is equal to R general circle के लिए।
सी है बेटा आपका perpendicular distance between centre and line, जो कि निकाला फॉर्मूला से perpendicular distance between point and line के, A x one plus B y one plus C upon root of A square plus B square is equal to radius के बराबर आ रहा है। इसको सॉल्व करते हैं बेटा और स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड करते हैं, ठीक है। याला सॉल्व करूया, काय येणार आहे बघा। इसको सॉल्व करूंगा तो minus twelve minus eight minus twelve minus eight minus twenty minus twenty five minus forty five है ना। ऊपर में कितना आ गया अपना माइनस ऑफ फोर्टी फाइव, नीचे आ रहा है बेटा अपना, अ, फाइव, इसको सॉल्व करोगे तो नीचे आ जाएगा अपना फाइव, ये मॉड के अंदर is equal to root of twenty minus of C. याला सॉल्व जर मी केलं की हा नाईन येणार आहे, root of twenty minus of C, squaring on both side कर लो, स्क्वेअरिंग ऑन बोथ साइड करा तो नाइन का स्क्वायर एटी वन, ये हो गया, रूट बाहर चला गया ट्वेंटी माइनस ऑफ सी, तो C is equal to minus of sixty one, C is equal to क्या आ जाएगा बेटा आपका माइनस ऑफ सिक्सटी वन आ जाएगा, है ना। तो आई होप एंड बिलीव कि हा पार्ट आपल्याला इथं अगदी क्लिअर असेल। Condition of tangency of general circle कैसे यूज किया उसको भी देख लो बेटा, है ना। Perpendicular distance between centre and line radius के बराबर होगा, उसका यूज करके हमने अननोन सी फाइंड किया। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मेंस में सीईटी में आते हुए दिखेंगे, ठीक है। रिपीटेटिवली कंडीशन ऑफ टेंजेंसी और क्वेश्चंस नेहमी विचारतात। तो आगे बढ़ते बेटा, आज का जो सेशन है यहीं पे हम लोग एंड करेंगे, है ना। तो होमवर्क की अगर बात करें तो Circle का एक्सरसाइज आप लोग सॉल्व कर सकते हो, Circle एक्सरसाइज तुम्ही सॉल्व करू शकता। अभी नेक्स्ट जो सेशंस रहेंगे ना बेटा, इसके अंदर तुमको अब टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। टेक्स्ट बुक में Circle ज़्यादा दिया हुआ ही नहीं है बेटा, ठीक है। तो जितना दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंगली पढ़ा दिया। अभी और Circle के दो से तीन सेशंस होंगे तो उसके अंदर मोस्टली आपको एंट्रेंस बेस्ड पार्ट मिलने वाला है, ठीक है। और थोड़ा बहुत शायद इंटरसेक्शंस ऑफ टू Circle दिया हुआ है बुक के अंदर, तो वो वाला पार्ट मिलेगा, और ठीक है एक्सटर्नल टचिंग इंटरनल टचिंग वाला वो कल के लेक्चर में मिल जाएगा आपको, मतलब नेक्स्ट लेक्चर में। और उसके बाद में आपको प्योरली जो कंसेप्ट मिलेंगे वो एंट्रेंस के कंसेप्ट मिलेंगे, ठीक है। तो Circle का एक्सरसाइज सॉल्व कर लो, डीपीपी लगा लो, तो ये रहेगा बेटा आपका होमवर्क। और चलो फिर आज का जो सेशन है बेटा इसको यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए be safe and be happy. चलो थैंक यू, बाय बाय।